नमस्कार प्रिये दर्सकु एक बार फिर आपका स्वाकत है हमारी यूटुब चैनल प्राचिन ग्यान सच्चा ग्यान में प्रिये दर्सकु सास्तो के अनुसार बताया गया है यदि तुलसी का पोदा घर में लगाया जाया तो सभी नकारात्म उर्जाओं से चुटकारा मिलता है जिस घर में तुलसी का पोदा होता है उस घर में सदेव सुक्षानती बनी रहती है प्रीदर्सको तुलसी का पोधा घर में होना बहुत जरूरी है अपने आंगन में तुलसी का पोधा जरूर लगाएं तुलसी के पोधे के कुछ नियम होते हैं इसकी पाट पुजा करना इसमें पानी चड़ाना यदि इसके पत्ते हम तोड़ते हैं तो किस तरीके सम पत्ते तोड़ें तुलसी का आयरवेद में भी बहुत बड़ा महत्व है आज मैं इसी विशे पे बात करेंगे प्रियदर्सको तुलसी का पौधा आंगन में लगा दिये जाए तुलसी का पेड़ के नीचे रोजगी का दिपक जलाया जाए सभी जित्री भी नकारत में सक्तिया होती है उनसे चुटकारा मिलता है प्रियदर्सको माल अच्मी का आगमन होता है सदेवाब के गर में सुक्सानती बनी रहती है इसलिए तुलसी के पेड़ के नीचे तुलसी के पोधा के नीचे गी का दिपक जरूर जलाए तुलसी के पत्ते कभी बिगर ना है दोए नहीं तोड़ना चीए इसका बड़ा भारी दोस लगता है पाप लगता है यद्य आप ऐसा करते हैं तो आप पाप के भागिदारी बन जाएंगे तुलसी के पत्ते तोड़ने से पहले आपको इसना ध्यान करना चीए स्वेच होना चीए उसके बाद आप तुलसी के पत्ते तोड़े येदि रोज खाली पेट एक तुलसी का पताब खाते हैं तो आपके सरी से समस्थ प्रकार की बिमारियों से आपको छुटकारा मिलेगा तुलसी का बना पाउडर येदि आप रोज सेवन करते हैं तो आपके सरी से तमाम बिमारियों से आपको छुटकारा मिलेगा तुलसी में कभी भी अशुद्ध पानी नहीं चड़ाना चीए जो पानी पीने लाइक हो, साफ हो, सुत्रा हो, स्वच पानी हो, वो पानी हमेशा चड़ाए तुलसी में कभी भी अशुद्ध पानी ना चड़ाए इसका बहुत बड़ा पाप लगता है आप साथ जन्मों तक पाप की भागिदारी बने रहेंगे यदि तुलसी में आप अशुद्ध पानी चड़ाते हैं ध्यान रहे तुलसी का पौदा ऐसी जगे हो जहां अच्छी जगे हो श्वच्छता हो गंदगी ना रहें तुलसी के आसपास किसी प्रकार की कोई गंदगी नहीं होनी चीए जिस घर में तुलसी की पुजा होती है उस घर में मास मदीरा इंची जोगा सेवन करना वरजीत है तुलसी की माला गले में धारन करने वाला भी मास मदीरा का सेवन नहीं कर सकता ये दिव ऐसा करता है तो वो साजनमों तक पाप का भागीदारी बने रहेगा उसके घर में कभी भी सुक समर्दी नहीं होगी तुलसी के पोदे के साथ यदि केले का पोदह भई लगा दिया जाए तो कहनी क्या बात है आपके घर में सुक समर्दी की बोचार हो जाएगी तुलसी के पोदे की निये मितरूप से पुजा करने से सभी प्रकार की दुख दुविदा से मुक्ति मिलती है तुलसी का पोदा हमारे आंगन में होना बहुत जरूरी है तुलसी का पोदा सकारात्म उर्जा का संचार करता है तुलसी के पोदे में मालक्षमिका भी निवाश होता है इसलिए आंगन में तुलसी का पोदा होना बहुत जरूरी है आप किसी भी भगवान की या देवी देवता की पुजा करते हैं उसमें एक तुलसी का पत्तर चढ़ाने से आपकी सभी मनोकामना पूरी होती हैं। धान रहे तुलसी के पोदे को छोटे बच्चे गंदे हातों से नाच हुएं। इसका दोस्त लगता है, पाप लगता है। तुलसी के पोदे को हमेशा एक चूंदड़ी उडा के रखें। तुलसी के पोदे को चूंदड़ी उडाना बहुत जरूरी होता है। सनिवार यह सुकृवार को तुलसी के पोदे में 16 सिंगार चड़ाएं। 16 सिंगार चड़ाने से आपकी सरो मनुकामना पूरी होती है। तुलसी देविया आप पे सदयव महर्बान रहेगी। मालक्षमी की बड़ी किरिपा होगी। यदि आप सोला सिंगार चड़ाते हैं तो ना दो करके विदी विदान से पाठ पूजा सहीत आप सोला सिंगार तुलसी में चड़ाए। इस से आपकी समस्त प्रकार की दुख दुविदा दूर होगी। महिला बुलसी का पूजा अपने आंगर में लगा लेती हैं लेकिन उसको नहीं तो चंदड़ी हुडाती हैं नहीं सोला सिंगार चड़ाती हैं। तुल्सी का पोदा कहीं अक्समात उगा हो तुल्सी का पोदा अपने आप उगा हो ऐसी जगर पे धन की संभाव ना भी होती है प्रीदर्स को तुल्सी के बहुत बड़े चमतकार होते हैं जो लोग इनको पहचान जाए उनका जीवन तुल्सी बदल सकती है तुल्सी का पोद सब्सक्राइब करें अच्छे अच्छे कमेंट किया करें बिल आइकन ओन करना ना भूलें ताकि हर आने वाले वीडियो का नोटिपिकिसन सबसे पहले आपको इंबले तुलसे के सोला सिंगार के बारे में हम अगला वीडियो बनाएंगे उसमें आपको संपुन जानकारी देंगे कि तुलसी के पेड़ में सोला सिंगार किस विदी से चड़ाया जाए कब चड़ाया जाए कैसे चड़ाया जाए महिलाए माता भेने अक्सर ये गलती करती रहती है जबी भी आपको महिने का पीरेड आता है उस वक्त तुलसी के नजदेक भी ना जाए ऐसी इस्तिती में यदि आप तुलसी को छूती हैं तो आप साथ जन्मों तक पाप के भागिदारी बनी रहेंगी और आपका तुलसी का पौदा शूख जाएगा यदि तुलसी के पौदे के आसपास आप गंदगी रखते हैं तो भी आपका तुलसी का पौदा सूख जाएगा और आप पाप के भागिदारी बन जाएंगे इसलिए तुलसी के पौदे के आसपास कभी भी कोई गंदगी नहीं रखनी जीए महिने का पिरेड के दोरान तो कभी भी नहीं छुना भी बहुत पाप है तुलसी का पोधा बहुत पवित्र पोधा होता है इसमें सभी देवी देउता का वास होता है इसलिए जो माता भेनी ये गलती करती है वो गलती करना बंद करें यदि आप अपने घर में सुक्षांती, सुक्सम्रदी यस्वेभव की प्राप्ति चाहती हैं तो ये गल्तियां करना बंद करें तुलसिक के पोधे में यदि साम को दीपक जला दिया जाए तो आपके घर में अनधन की प्राप्ति होती है तुलसे के पोदे में यदी सनिवार को दिपक जलाया जाए तो इससे आपको रोजगार नोकरी मिलने की संभावना होती है तुलसे के पोदे में यदी मंगलवार को शाम को दिपक जलाया जाए तो इससे पुत्र प्राप्ति होती है तुलसे के पोधे में येदी भुद्वार के दिन घीका दीपक जलाया जाए तो इससे घ्यान की प्राप्ति होती है तुलसे के पोधे में सुमवार के दिन येदी तेल का दीपक जलाया जाए तो इससे सभी ग्रहदोस सांत होते है तुलसे के पोधे में यदि रिववार के दिन तिली का तेल का दीपक जलाया जाए तो इसे गरह कलेस दूर होता है तुलसे के पोधे में यदि सुक्रवार के दिन चमहली का तेल का दीपक जलाया जाए तो इसे पती की आयू बढ़ाई जा सकती है पती पे कभी भी कोई संकट नहीं आता उम्मीद है आज की हमारी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करे ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो हम लेके आते रहते हैं जी नमस्कार धन्यवाद